नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। एक केवीएस की तरफ से आज एक NOTIFICATION आया है। उस NOTIFICATION में देख रहे हैं क्या लिखा है, ठीक है, उसको हम आपको समझाने की थोड़ी कोशिश करेंगे, और क्योंकि बहुत सारी चीज़ें अब क्लियर होंगी। जैसा कि यहाँ पे लिखा है, ये डेटेड 6 मार्च का है, मतलब आज का ही है। Notice regarding downloading the OMR sheet and answer key for the post of PGTs, TGTs, PRT, Assistant Engineer, Finance Officer and Hindi Translator in KVS to be filled through direct recruitment. मतलब ये है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के जितने भी सारे एग्जाम हुए थे अभी तक, उनकी आंसर की पीजीटी, टीजीटी, पीआरटी, इनकी सारी आंसर की अपलोड कर दी गई है, आप उनको डाउनलोड कर सकते हैं। ऊपर से आपकी OMR sheet, OMR sheet का मतलब यहाँ पे है आपका जो क्वेश्चन पेपर है वो भी अपलोड कर दिया गया, उसको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन अब प्रॉब्लम क्या है कि जब हम साइट पर जाते हैं, उस अपनी लॉगिन आईडी पे क्लिक करते हैं, वहाँ पे दिखता तो है हमें डाउनलोड योर क्वेश्चन पेपर, लेकिन वो डाउनलोड अभी नहीं हो रहा है। तो ये थोड़ी देर की प्रॉब्लम है, हो सकता है थोड़ी देर में, अ, सॉल्व हो जाएगी, तो बिल्कुल टेंशन ना लें। अब हम बात करते हैं यहाँ पर कि टीजीटी में तो जैसा कि इंग्लिश की मैं बात कर रहा हूँ, तो बहुत सारे कैंडिडेट्स ने अपनी, अ, रिस्पॉन्स रिस्पॉन्स शीट पहले ही डाउनलोड कर ली थी, आंसर की भी बहुत पहले आ गई थी, तो उसको मिला लिया था। अब क्या है, ऑफिशियली ये आज का NOTIFICATION है, मतलब इससे जितना हम समझ पा रहे हैं तो हमारे समझ में ये आ रहा है कि अभी तक जो आंसर की या जो रिस्पॉन्स शीट आपने टीजीटी इंग्लिश की डाउनलोड करी थी, बाय फॉल्ट इनका कुछ टेक्निकल इशू होगा, टेक्निकल ग्लिच कुछ भी रहा हो, जो कि पहले से ही साइट पर वो पॉपअप हो रही थी, पहले से ही दिख रही थी, जो कि, आ, शायद इनका कोई टेक्निकल फॉल्ट होगा। क्योंकि उस समय एक और प्रॉब्लम थी कि ऑब्जेक्शन कैसे फिल किए जाएं, एक ऑब्जेक्शन वाली प्रॉब्लम थी, क्योंकि इससे पहले लोगों को समझ में आता कि उनकी आंसर शीट अपलोड कर दी गई है, क्योंकि केवीएस ने अपनी, अ, साइट पर कोई भी NOTIFICATION ऐसा नहीं निकाला था। अब होता क्या है कि लोग कुछ होते हैं जो अपना चेक करते रहते हैं, तो किसी ने ऐसे चेक किया होगा और उनको वो आंसर की, आ, दिख गई होगी, जबकि ऑफिशियली ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। तो अब क्या है, आप लोगों के लिए एक अपॉर्चुनिटी है, आप जो है उसको ऑब्जेक्शन चैलेंज कर सकते हैं आंसर की को ऑब्जेक्शन डाल करके। तो जैसा कि यहाँ पे लिखा भी है, The candidate who have appeared in the KVS Direct Recruitment Competitive Examination held on 12 to 1st March for the post of PGT, TGT, PRT, Assistant Engineer, Finance Officer and Hindi Translator are informed that the answer keys have been uploaded on the website. The candidates who are not satisfied with the answer key may submit their challenge by following below mentioned procedure. ये प्रोसीजर दिया है। The candidate can download attempted question paper available in their login. The challenge on answer keys will be accepted online only through the link available on the website latest by 9/3/2023. मतलब क्या है कि आज जैसा कि सभी को पता छः तारीख हो चुकी है, नौ तारीख तक का आपके पास टाइम है, मतलब सात आठ नौ। अब आप उसमें होली भी मिलिए और होली को सेलिब्रेट करिए, ऊपर से इनके आंसर्स को भी चैलेंज कीजिए, जो कि दिया है नौ मार्च तक, वो भी ग्यारह उनसठ P M. The candidate submitted by any other mode, email, post or in person will not be accepted. The prescribed fee of rupees one thousand per question challenge will be required to be submitted through credit debit card by nine three two thousand twenty three up to eleven five nine P M. तो जैसा कि ये समझ में आ गया कि अब हम उसी लिंक से, जिस लिंक से हम आंसर की डाउनलोड करेंगे, उसी आपके लॉगिन क्रेडेंशियल में एक लिंक दिया होगा सबमिट की चैलेंज। उस जैसा कि हमने एक पहले के वीडियो में बता रखा था, लेकिन पहले ये क्लियर नहीं था कि डेट क्या है, लास्ट डेट। इससे पहले क्योंकि कहीं भी NOTIFICATION में ऐसा दिया नहीं गया था कि लास्ट डेट क्या है, और जिस दिन मैंने वो वीडियो बना के डाला था उसके अगले ही दिन वो एक्सपायर लिंक हो गई थी। तो अब फिर से ये खुलेगी। अब अभी थोड़ा टेक्निकल इशू चल रहा है, आ, हो सकता है कि एक डेढ़ घंटे में वो सही हो जाए। तो आप लोग जैसे टीजीटी में जिन लोगों ने अपनी आंसर की मिला ली थी अपने क्वेश्चन पेपर से, वो चैलेंज करने में लग जाएं। और पीजीटी का अभी थोड़ी देर में आपका उस पर डाउनलोड होने लगेगा। तो पीजीटी के इंग्लिश की मैं बात कर रहा हूँ, अपने आप क्वेश्चन मिला लीजिए, फिर बताइए कितने क्या आपका बन रहा, कितने सही क्वेश्चंस हैं जो आपने जिनके आंसर सही सही दिए हैं, कितने कितना क्या स्कोर बन रहा है उसको आप लिखिएगा। और जल्दी ही कोई नई अपडेट होती है मैं उसको दूंगा, ठीक है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कुछ जैसे टीजीटी इंग्लिश का जो पेपर पहले डाउनलोड हो गया वो टेक्निकल इशू कुछ रहा होगा ऐसा, क्योंकि ऑफिशियली ऐसा कहीं साइट पे नहीं दिया था कि आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब आप डाउनलोड करिए। और ये प्रोविजनल आंसर की, यहाँ भी जैसे लोग ये कह रहे हैं क्या वही सेम आंसर की है, हाँ ये वही सेम आंसर की है, क्योंकि ये अब ऑफिशियली आई है। पहले कहीं ये जो भी हुआ हो टेक्निकल इशू तो लीक हो गई हो या कुछ भी रहा हो, ठीक है, तो इस वजह से जो है एक और इसमें लाइन दी है वो पढ़ देता हूँ। The question paper link for the candidate of two centers where re-examination will be conducted is not shown in their login. तो ये उन कैंडिडेट्स के लिए हैं जिनका क्वेश्चन पेपर, जिनका पेपर जो है पोस्टपोन हुआ था, कैंसिल हुआ था, I think maths का था ऐसा, उसमें कुछ अनस्क्रुपुलस थिंग्स हैपेंड हुई थी और कुछ अनफेयर मीन्स पाए गए थे, जिसकी वजह से वो पोस्ट वो कैंसिल किया गया था। तो उनके यहाँ पर उनका क्वेश्चन पेपर नहीं शो होगा। तो ये थी चीज़ें, बाकी हम बाद में बात करेंगे, ठीक है। और जैसा कि हाँ मैं चलो दिखा देता हूँ आपको, अभी मेरे पास एक डिटेल है तो उस डिटेल के हिसाब से ये शो नहीं हो रहा है। मैं अभी चेक करके आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ, रुकिए ज़रा, वेट करिए।
ये, ये लिंक है, जैसे पीजीटी की अगर बात करें तो इस लिंक पे हम क्लिक करते हैं, ठीक है। तो ये <coughs> चूँकि मेरे में एक खुला हुआ था तो इसलिए डुप्लीकेट सेशन दिखा रहा है। तो चलिए I think same आएगा। इसको हम न्यू इसमें देख रहे हैं, रुक जाइए, ये नहीं दिखा रहा। चलो थोड़ी देर में हम ट्राई करेंगे इसको। आप लोग इसको आ, आ, देख लीजिएगा, क्योंकि मैंने देखा था नहीं दिखा रहा। मैं फिर से एक वीडियो बना दूंगा, जैसे ये दिखेगा तो आप लोग देख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।